नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. covid19 से जुड़ी Bihar के लिए एक खुशखबरी कही जा सकती है कि Bihar में कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या लगातार बढ़ते जा रही है। Bihar हेल्थ डिपार्टमेंट ने जो हमें जानकारी दी है उसके अनुसार पिछले 24 घंटे में 6213 सैंपल्स की जांच किए गए हैं, जिसमें 280 कोरोना के मरीज सामने आए हैं। अब Bihar में कुल कोरोना मरीजों की संख्या 12,144 हो गई है, लेकिन पिछले 24 घंटे में दो सौ उनचास कोरोना मरीज ठीक भी हुए हैं। Bihar में जो रिकवरी रेट है covid19 पेशेंट का वो चौहत्तर दशमलव दो पाँच है। कल यह रिकवरी रेट तिहत्तर प्रतिशत के आसपास था। अब Bihar में जो कुल एक्टिव केसेस हैं कोरोना के वो 3028 हैं, जबकि अब तक कुल ठीक हुए व्यक्तियों की संख्या या कहिए कि अब तक कुल ठीक हुए मरीजों की संख्या Bihar में 9014 है। Bihar में अब तक कोरोना से जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर संतानवे जरूर हो गई है, जो थोड़ी बहुत चिंता की विषय कही जा सकती है। Bihar में अगर बात करें सभी जिलों की कि कहां पर कितने केसेस एक्टिव हैं, कितने केसेस मिले हैं अब तक और कितने डिस्चार्ज हुए हैं, तो उसमें अररिया जिले में कुल पॉजिटिव केसेस 138 थे, जिसमें से डिस्चार्ज हो चुके हैं 116 पेशेंट और एक मरीज ने जान गंवाई है, जबकि अभी कुल 21 केस एक्टिव हैं। अरवल में कुल 125 केस पॉजिटिव मिले हैं, जिसमें से डिस्चार्ज 101 मरीज हो चुके हैं, एक ने जान गंवाई है तथा 23 केस अभी भी वहां पर एक्टिव हैं। औरंगाबाद में दो सौ सतासी पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से एक सौ अंठानवे मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं, एक ने वहां भी अपनी जान गंवाई है तथा कुल एक्टिव केसेस अभी वहां 88 हैं। बांका में 246 पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से 227 डिस्चार्ज होकर अपने घर जा चुके हैं। जान अभी तक बांका में किसी ने नहीं गंवाई है, जो कि बहुत बड़ी खुशखबरी है। एक्टिव केस अभी वहां पर 19 है। बेगूसराय में 528 पॉजिटिव केसेस मिले हैं कोरोना के, जिसमें से तीन सौ चौरासी मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। चार मरीजों ने वहां जान गंवाई है, जबकि 140 अभी भी वहां पर एक्टिव केस मौजूद है। भागलपुर में 616 पॉजिटिव केसेस मिले हैं, डिस्चार्ज चार सौ सैंतीस हुए हैं, पांच लोगों ने वहां पर अपनी जान गंवाई है covid19 से। अभी भी भागलपुर में एक सौ चौहत्तर एक्टिव केसेस मौजूद हैं। भोजपुर में दो सौ इक्यासी पॉजिटिव केसेस मिले, जिसमें डिस्चार्ज एक सौ बानवे लोग हुए हैं, तीन लोगों ने वहां भी अपनी जान गंवाई है। छियासी केस अभी वहां भी एक्टिव केस मौजूद है। बक्सर में कुल 240 पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से 218 लोग ठीक होकर घर जा चुके हैं। वहां भी अभी तक किसी की covid19 से जान नहीं गई है। 22 कुल एक्टिव केस अभी वहां मौजूद हैं। दरभंगा में तीन सौ तिरासी।
पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से डिस्चार्ज 270 लोग हो चुके हैं। सात लोगों ने वहां अपनी जान गंवाई है covid19 से, जबकि 106 अभी भी एक्टिव केस वहां मौजूद है। गया में दो सौ छिहत्तर पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से एक सौ सतासी लोग डिस्चार्ज होकर अपने घर जा चुके हैं। तीन मरीज ने वहां पर covid19 से जान गंवाई है, जबकि छियासी एक्टिव केस वहां मौजूद है। गोपालगंज में 315 कुल पॉजिटिव केसेस अब तक मिले हुए हैं, जिसमें दो सौ चौवन मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। गोपालगंज से अभी तक covid19 से किसी भी मरीज ने जान नहीं गंवाई है। अभी वहां पर इकसठ एक्टिव केस मौजूद है। जमुई में 108 पॉजिटिव केसेस कुल मिले हुए हैं, जिसमें से उनासी डिस्चार्ज होकर घर जा चुके हैं। एक व्यक्ति ने इस covid19 बीमारी से जान गंवाई है, जबकि 28 कुल एक्टिव केस वहां मौजूद है। जहानाबाद में दो सौ उनासी पॉजिटिव केस कुल मिले हैं, 245 कोरोना मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। तीन लोगों ने वहां अपनी covid19 से जान गंवाई है, जबकि 31 पॉजिटिव केस अभी वहां मौजूद है। कैमूर में 208 कुल पॉजिटिव केस मिले हैं, जिसमें से 178 डिस्चार्ज होकर घर जा चुके हैं। एक मरीज ने वहां पर covid19 से जान गंवाई है, जबकि 29 एक्टिव केस अभी भी वहां मौजूद हैं। कटिहार में 365 कुल पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से दो सौ तिरपन डिस्चार्ज होकर घर जा चुके हैं, जबकि एक व्यक्ति ने covid19 से वहां भी अपनी जान गंवाई है। 111 एक्टिव केस अभी वहां मौजूद है। खगड़िया में 336 कुल एक्टिव केसेस मिले हैं, जिसमें से दो सौ तिरानवे लोग ठीक होकर घर जा चुके हैं। तीन लोगों ने वहां भी अपनी जान covid19 से गंवाई है, जबकि चार एक्टिव केस अभी वहां मौजूद है। किशनगंज में कुल 205 एक्टिव पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से एक सौ बासठ व्यक्ति कोरोना को मात देकर घर जा चुके हैं। दो लोगों की covid19 से वहां जान गई है, जबकि 41 एक्टिव केस अभी वहां मौजूद है। लखीसराय में 142 कुल पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से 127 व्यक्ति कोरोना के इस covid19 बीमारी से ठीक होकर घर जा चुके हैं। लखीसराय में भी covid19 से किसी की जान अभी तक नहीं गई है। 15 एक्टिव केसेस अभी वहां मौजूद हैं। मधेपुरा में 223 कुल एक पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से एक सौ चौंसठ ठीक होकर घर जा चुके हैं। एक मरीज ने वहां covid19 से जान गंवाई है। अंठावन एक्टिव केसेस अभी भी वहां मौजूद हैं। मधुबनी में 511 कुल पॉजिटिव केसेस अब तक मिले हैं, जिसमें से तीन सौ छियानवे व्यक्ति कोरोना से लड़कर जीत हासिल कर कर अपने घर जा चुके हैं, जबकि दो व्यक्तियों ने covid19 से अपनी जान गंवा चुकी है। 113 अभी भी एक्टिव केस वहां मौजूद हैं। मुंगेर में कुल 419 एक्टिव पॉजिटिव केसेस मिले, जिसमें से 307 मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। एक व्यक्ति की इस बीमारी से जान गई है, जबकि 111 एक्टिव केसेस अभी भी वहां मौजूद है। मुजफ्फरपुर में कुल चार सौ छियानवे अब तक पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से तीन सौ अड़तीस डिस्चार्ज होकर घर जा चुके हैं। पांच व्यक्ति ने इस बीमारी से वहां जान गंवाई है, जबकि एक सौ तिरपन एक्टिव केस अभी भी वहां मौजूद है। नालंदा में कुल तीन सौ चौरासी पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से दो सौ सत्रह डिस्चार्ज होकर ठीक होकर अपने घर जा चुके हैं। पांच व्यक्तियों की वहां भी कोरोना से जान गई है। एक सौ बासठ एक्टिव केस अभी भी वहां मौजूद है। नवादा में कुल तीन सौ चौंसठ पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से दो सौ छिहत्तर मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। तीन व्यक्ति ने वहां भी इससे अपनी जान गंवाई है। पचासी एक्टिव केस अभी भी वहां मौजूद है। पश्चिम चंपारण में दो सौ पंचानवे कुल पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से एक सौ चौरासी ठीक होकर घर जा चुके हैं। दो व्यक्तियों की वहां जान गई है। एक सौ नौ एक्टिव केसेस अभी भी वहां मौजूद है। पटना में कुल संख्या अभी एक सौ अंठावन हो चुका है पॉजिटिव केसेस का, जिसमें से पाँच सौ बहत्तर मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं, जबकि 12 व्यक्तियों की जान पटना में गई है। चार सौ चौहत्तर एक्टिव केस अभी भी यहाँ मौजूद है। पूर्वी चंपारण में 260 कुल पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से 221 डिस्चार्ज होकर घर जा चुके हैं। पांच व्यक्तियों की वहां जान गई है। चौंतीस एक्टिव केस अभी भी वहां मौजूद है। पूर्णिया में 313 कुल पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से दो सौ अठहत्तर व्यक्ति कोरोना से ठीक होकर घर जा चुके हैं। किसी भी व्यक्ति के covid19 से वहां हताहत होने की खबर नहीं है, जबकि 35 एक्टिव केस अभी भी वहां मौजूद है। रोहतास में कुल पॉजिटिव केसेस 377 है, जिसमें से 331 मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। पांच कोरोना मरीजों ने वहां अपनी जान गंवाई है, जबकि 41 एक्टिव केस वहां अभी भी मौजूद है। सहरसा में दो सौ अड़सठ कुल पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से एक सौ सड़सठ व्यक्ति डिस्चार्ज होकर घर जा चुके हैं। किसी भी व्यक्ति ने वहां पर कोरोना से जान नहीं गंवाई है। 101 एक्टिव केस अभी भी वहां मौजूद है। समस्तीपुर में 377 कुल पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से दो सौ छियानवे ठीक होकर घर जा चुके हैं। छह व्यक्तियों ने वहां अपनी जान गंवाई है, जबकि 75 एक्टिव केस अभी भी वहां मौजूद है। दो सौ बहत्तर सारण जिला में कुल पॉजिटिव केसेस की संख्या है, जिसमें से एक सौ तिरानवे डिस्चार्ज होकर घर जा चुके हैं। पांच लोगों की कोरोना से वहां जान जा चुकी है। चौहत्तर एक्टिव केस अभी भी वहां मौजूद है। शेखपुरा में 170 कुल पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से एक सौ चौंतीस व्यक्ति ठीक होकर घर जा चुके हैं। covid19 से शेखपुरा में किसी की जान नहीं गई है, जबकि 36 एक्टिव केसेस अभी भी वहां मौजूद है। शिवहर में 101 कुल पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से तिरासी लोग कोरोना से लड़कर जीत हासिल कर घर जा चुके हैं। एक व्यक्ति की वहां मौत हुई है, जबकि 17 एक्टिव केसेस अभी भी वहां पर है। सीतामढ़ी में कुल एक सौ चौवन केसेस मिले हैं, जिसमें से 126 लोग ठीक होकर घर जा चुके हैं। तीन व्यक्तियों की वहां मौत हुई है, जिसमें से 25 अभी भी एक्टिव केसेस वहां मौजूद है। सिवान में कुल पॉजिटिव मरीजों की संख्या 490 है, जिसमें से तीन सौ बानवे मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। दो मरीजों की वहां जान गई है, जबकि छियानवे एक्टिव केस अभी भी वहां मौजूद है। सुपौल में दो सौ पचासी कुल मरीजों की संख्या है, जबकि दो सौ बासठ मरीज वहां ठीक होकर घर जा चुके हैं। किसी भी मरीज की वहां कोरोना से जान नहीं गई है। तेईस एक्टिव केसेस अभी वहां मौजूद है। वैशाली में कुल 245 पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से एक सौ छप्पन मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। तीन कोरोना मरीजों की जान वैशाली में गई है, जबकि पचासी एक्टिव केसेस अभी भी मौजूद है। Bihar से जुड़ी हर खबर और अपडेट के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।